लोगडाउन खत्म होनी की मियाज जैसे जैसे नजदीक आती जा रही है अब लोग एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि 14 अपरेल के बाद क्या होगा क्या लोगडाउन खत्म हो जाएगा या फिर इसे एक बार फिर बढ़ाया जाएगा या फिर कुछी इलाकों में लोगडाउन से चुटकारा मिलेगा भारत में अभी कोरोना वायस का संकर्वन रोकने के लिए एक अरब से जादा की आबादी लोगडाउन के दाएरे में है इसी वज़ा से देश की अर्थ विवस्था को गंभी नुकसान हो रहा है सरकार से मिल रहे संकेत बताते हैं कि 14 अप्रेल के बाद एक ही बार में देश से लोगडाउन नहीं हटाया जाएगा सरकार का आकलन है कि लोगडाउन की वज़ा से कोरोना वायस को कंट्रोल करने में बहुत मदद मिली है लेकिन लोगडाउन की वज़ा से लोगों और अर्थ विवस्था को गहरी चोट बहुच रही है वित्मंत्राले के एक अधिकारी ने बताया कि एक फोरी आकलन बताता है कि भारत की रोजाना जीडिपी लगभग 8 बिलियन डॉलर है अगर लोगडाउन को 30 दिनों तक खीचा जाता है तो लगभग 250 बिलियन डॉलर का नुकसान देश को होगा अगर लोगडाउन को जल्दी हटा लिया जाता है तो वित्य वर्ष 2021 में इस नुकसान को पाटा जा सकता है लेकिन अगर लोगडाउन लंबा खीचा तो डिकावरी असंभव हो जाएगी हालांकि सरकार के सामने चुनोती गंफीर है कोरोना विश्वेव्यापी खत्रे और दुनिया में इसके कहर को देखते हुए सरकार एक तरफा फैसलान नहीं लेना चाहती इसलिए मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये प्रधान मंत्री ने सहमती का रास्ता चुना और राज्यों से कहा कि वो लोगडाउन से एक्जिट का प्लान तयार करके भीजे अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो से लाइक और शेयर करें साथ ही अपने व्यूज अमें कमिन करके जरूर बताएं डेली फ्रैंडिंग निउस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग निउस के लिए